जैश्री राधारानी सरकार की जैश्री कृष्ण भगवान की जै मागमास महत्यम की मंदर शीबंसी वाले महात्मा यूड़ी चैनल के ओड़ से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक भिनंदन करते हैं आज मापको सुनाने जा रहे हैं मागमास महत्यम के 26 अधाय की परमपावन कथा जो की इस परकार है पथिक कहने लगा कि हे प्रेत तुमने सारस के वचन किस परकार और क्या सुने थी सो सब क्रिपा करके कहिए प्रेत कहने लगा है कि इस वन में कुरा नाम की नदी परवत से निकलती है मैं घूमता घूमता उस नदी के किनारे पहुंचा और थकावट दूर करने के लिए वहीं पर ठेर गया उसी समय लाल मुख और तीखे दांतों वाला एक बड़ा बंदर रिक्ष से उतर कर जल्दी से वहां पर आया जहां पर एक सारस सोया हुआ था उस चंचल बंदर ने कई एक पक्षियों को देखकर उस सोय हुए सारस को धिर्टा से पैरों से पकड़ लिया और तो सब पक्षी उड़कर वहां से चले गए परंतु सारसी भेभीत होकर विलाप करते हुई वहीं पर रुक गई है नीद के दूर होने तथा भैसे नेत्र खोल कर सारस ने बंदर को देखा और मधुरवानी से कहने लगा कि तुम बिना पराध मुझे दूख क्यों देते हो इस संसार में राजा भी केवल अपराध्यों को ही दंड देता है तुम्हारे जैसे शेष्ठ परानी किसी को पीड़ नहीं देते हम अहिनसक और दूसरे के कामों को नहीं देखते जल की काई खाने वाले आकाश में उड़ने वाले वन में रहने वाले अपनी इस तरी से प्रेम करने वाले दूसरों की इस्त्री को त्यागने वाले दूसरों की बुराई से दूर रहने वाले चोरी ना करने वाले की संगती से वरजित किसी को कश्ट ना देने वाले हैं सो इस परकार मुझ निरपराधी को हे बंदर तुम छोड़ दो मैं तुम्हारे पहले जनम के सब वृतांत को जानता हूँ यह वचन सुनकर वह बंदर उसको छोड़ कर दूर बैठ गया और कहने लगा कि तुम मेरे पूर्व जनम के वृतांत को कैसे जानते हो तुम अग्यानी पक्षी हो और मैं वन में घूमने वाला हूँ सारस कहने लगा है कि मैं अपनी जाती के समरती के बल से तुम्हारे पूर्व जनम के विशे में सब कुछ जानता हूँ पूर्व जनम में तुम विंधा परवत के राजा थे और मैं तुम्हारे कुल का पूज्य पुरोहित था तुम राजा होकर अपनी प्रजा की पीडन रूपी अगनी की ज्वाला से पहले ही तप चुके थे पहले तुम कुम्भी पाक नरक में डाले गए तुम्हारे शरीर को नरक में तीन हजार वर्ष बीत गए फिर नरक से निकल कर बचे हुए पापों के कारण इस बंदर की योनी में आये हो और मुझे को मारना चाते हो पुर्व जनम में तुमने ब्रह्मन के बाग से लूट कर बल पुर्वक फल खाये थे उसका यह भ्यंकर फल हुआ कि तुम वानर और वनवासी हुए हो प्रानी अवश्य ही अपने किये हुए कर्मों का फल भूगता है इसको देवता भी नहीं हटा सकते जिसने जैसा कर्म किया है उसको वैसा फल अवश्य मिलेगा ही मिलेगा इस प्रकार मैं सारस का जनम लेकर भी अग्यान से मोहित नहीं हुआ इतनी कथा सुनकर वानर आज कहने लगा है कि यदि ठीक ही जानते हो तो बताओ तुम पक्षी कैसे हुए सारस कहने लगा है कि मेरी दुरगती का कारण भी सुन लो तुमने नरमदा नदी के किनारे पर सूरे ग्रहन के समय बहुत से ब्रहमनों के निमित सो धेर अन के दान किये थे मैंने पुर्भुईताई के मद से थोड़ा सा ब्रहमनों को दिया और बाकी सब मैं आप ही ले गया इन ब्रामनों के द्रवे का अपहरन करने के पाप से मैं पहले काल सूत्र नरक में कीडे और फिर रक्त कूर्दम नरक में जहां पर बड़े बड़े कीडे थे और रक्त तथा पीब से भरा हुआ ना भी तथा नीचे सिर और उपर किये हुए पीब को चाठता हुआ उस दुरुगंद वाले नरक में कीडों आदी से काटा जाकर तीन हजार वर्ष तक उस यातना को भूगता रहा मैं नरक के दुख का वर्नन नहीं कर सकता फिर नरक की यातना से मुक्त होकर यह सारस का मैंने जन्म पाया क्योंकि पुर्व जन्म में अपनी भेन के घर से कांसे का बरतन चुराया था इसको मैंने एक जुवारी को दिया इसी से मैं सारस की योनी में आया और यह मेरी इस्तरी सारसी हुई यह सब मैंने तुम से अपने करम का फल कहा है अब भविशे की भी बात सुनू अब मैं तुम और है मेरी इस्तरी भी हंस होंगे और काम रूप देश में सुख से निवास करेंगे फिर इसके पशात गव की योनी में और फिर जाकर दूरलभ मनुष योनी को प्राप्त होंगे इसमें मनुष पाप और पुन्य दोनों ही कर सकता है इस प्रकार भगवान शिव की माया से यह सारा जगत मो को प्राप्त होता है ना केवल हम ही प्रंतु इस संसार के सभी जीव प्रवर्ती मार्ग में फंस कर अच्छे और बुरे करम करते हैं और उनका फल भी मोगते हैं इसलिए सब प्रानियों को धर्म का सेवन करना चाहिए। देवता, असुर, मनुष, व्याग्र, कीडे, मकोडे सभी से यह कंटक रूपी मारग नहीं छूटता। केवल विदांत जानने वाले योगी ही इस मारग से बच सकते हैं। इसी कारण से बड़े-बड़े महात्मा भी कर्म फल को टाल नहीं सकते हैं। उपाय से तथा बुद्धी से कोई भी इसको नहीं बदल सकता। जैसा जिसने कर्म किया है उसको वैसा फल अवश्य मिलेगा ही मिलेगा। तुम पहले राजा थे फिर नरक में गए अब बंदर की योनी में वन वन में फिरते हो और फिर भी ऐसा ही जन्म पाओगे। ऐसा विचार कर आनंद पुर्वक और धेर धर कर विचरते हुए काल की पर थिक्षा करो। तब वानर ने कहा है कि पहले जन्म में मैं तुम्हारी पूजा करता था। अब तुम मुझे को प्रनाम करते हो। तुम जाती के समरं से मेरे पुर्व जन जाने के पशात पथिक कहने लगा है कि इस प्रकार मैंने सारस और बंदर का समवाद सुना जिसको सुनकर मुझे को बोध हुआ और मोह तथा शोक का नाश हुआ है। तो यहीं पर माग मास मत्यम के 26 अधाय की कथा का विश्राम होता है। इस कथा में सपष्ट बताया गया ह कि हम जो कुछ भी करम करते हैं उसका फल हमें भोगना ही पड़ता है। चाहे इस जनम में चाहे अगले जनम में हमने अच्छे करम किये हैं तो उसका अच्छा फल हमें अवश्य प्राप्त होगा। लेकिन अगर हमने बुरे करम किये हैं तो उसका बुरा फल हमें प्राप्त होगा ही होगा अपने कर्म फल से हम किसी भी तरह से नहीं बच सकते अगर हम भगवान की भक्ती करते हैं तो इससे हमारे पुर्व जन्मों के पापों का नाश होता है इसलिए प्रतिशन हर शन में हर स्वास में हर समय भगवान की भक्ती में अपने मन को लगाना चाहिए ना ज इसलिए कहा जाता है कि मनुश्य जीवन अगर प्राप्त हो गया है तो भगवान की भक्ति करके भगवान को प्रसन कर लेना चाहिए भगवान प्रसन होंगे तो हमारे पुर्व जनम के पापों का और इस जनम में हमने जो पाप करम किये हैं उन सब पापों का नाश भगवान एक ही शन में कर देंगे और जब हमारे पापों का नाश हो जाएगा तो हमारे जीवन में सुक, शांती और आनंद अपने आप ही आ जाएंगे आज हमारे जीवन में दुख हैं, मुसिबते हैं, चिंताइं हैं, तरह-तरह की कठी नाइया हैं तो उसका कारण हमारे पुर्व जनम के या इस जनम के पाप करम है उन्ही पाप करमों के कारण हमें आज ऐसा जीवन व्यतीत करना पड़ रहा है अगर हमने पहले बुरे करम ना किए होते तो आज हमारा जीवन बिलकुल अच्छा होता लेकिन जो हुआ सो हुआ उसको याद करने से कोई लाभ नहीं है उससे शिक्षा तो ली जा सकती है लेकिन उसको केवल याद करने से कोई लाभ नहीं है हमारे धर्म गरंतों में स्पष्ट बताया गया है कि भगवान की भक्ती हर समय करते रहना चाहिए ताकि अपने जीवन को सुधारा जा सके और इस भवसागर से पार हुआ जा सके सदा ध्यान में रहे कि भवसागर से पार उतरने के लिए केवल भगवान की भक्ती ही एक मातर साधन है भगवान की भक्ती के बिना कभी भी कोई भी इस भवसागर से पार नहीं हो सकता इसलिए हर समय भगवान को याद करते रहना चाहिए तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सब का हार्दी का धन्यवाद भगवान श्री राधा कृष्ण जी की महगमास महत्यम की अनंत कृपा सदा आप सब पर आपके परिवार पर बनी रहे इसी मंगल कामना के साथ जै श्री राधारानी सरकार की जै श्री कृष्ण भगवान की जै महगमास महत्यम की जै जै श्री राधे जै जै श्री राधे जै जै श्री राधे शाम